दोस्तों नमस्कार। एक महीने में आटे के थोक भाव आठ रुपये किलो तक गिर गए हैं, लेकिन रिटेल में मात्र चार रुपये ही घटे। सरसों तेल में भी बीस रुपये की गिरावट है, लेकिन थोक के दाम घटने का पूरा लाभ अभी तक आम उपभोक्ताओं का नहीं मिल पा रहा है। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। महँगाई से परेशान आम आदमी को पिछले एक महीने के दौरान गेहूँ के गेहूँ के आटा व तेल ने कुछ राहत दे दी है। दरअसल रबी की फसलों की कटाई और केंद्र सरकार की के खुले बाजार में 23 लाख टन गेहूँ बेचने से 25 जनवरी से अब तक थोक में आटा, मैदा, सूजी कर लगभग 23 प्रतिशत तक सस्ते हो चुके हैं, लेकिन सरसों की तेल की कीमत में 16 और जबकि सरसों के तेल की कीमत में 16 प्रतिशत की गिरावट आई है। सोयाबीन तेल के भाव भी घटे हैं, लेकिन थोक की कीमतों का कमी का पूरा फायदा उपभोक्ताओं को शायद नहीं मिल पा रहा है। खुदरा बाजार में आटा, मैदा, सूजी की कीमतों में लगभग 11 प्रतिशत की कमी है, जबकि होलसेल में 23 प्रतिशत तक भाव गिर गए हैं। खाद्य तेलों का भी यही हाल है। उधर कुछ कंपनियों का यह कहना है कि उन्होंने उन्होंने न कीमत बढ़ाई और ना ही घटाई, जबकि जनवरी में खुदरा में रिटेल में 700 ग्राम ब्रेड का पैकेट दो रुपये और जबकि इतने ही वजन का ब्राउन पैकेट का ब्राउन ब्रेड का पैकेट पाँच रुपये महँगा हो गया था, लेकिन इसकी कीमत लगभग इसी स्तर पर है। ग्राहकों को दूसरे बेकरी उत्पादों की कीमतों में अभी कभी का इंतजार है। गौरतलब है कि रबी की शानदार फसलों में गेहूँ शामिल है और साथ साथ सरसों भी शानदार फसल आने का अनुमान है, जो कि अब बाजारों में देखने को लग रहा है। जून तक कीमत बढ़ने की उम्मीद कम है। प्रदेश की यानी राजस्थान में नई सरसों आ रही है और गेहूँ की आवक लग, अगले 20 दिनों में शुरू हो जाएगी। कृषि विभाग के दूसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार इस साल राजस्थान में एक एक दशमलव एक तीन लाख टन गेहूँ की पैदावार हो सकती है, जो कि पिछले रबी की सीजन में मात्र एक दशमलव एक दस लाख टन थी। यानी गेहूँ का उत्पादन भी अधिक हो रहा है और सरसों का उत्पादन पैंसठ लाख टन हो सकता है राजस्थान में। गेहूँ व सरसों की नई फसल जून तक मंडियों में आती रहती है और इससे कीमतों में काफ़ी उम्मीद कमी की उम्मीद की जा रही है। दोस्तों, नई फसल आएगी तब कीमतों में कमी होगी, ऐसा कहना है कुछ व्यापार संघों का। बाजार में गेहूँ की सप्लाई बढ़ने से आटा, मैदा, सूची की सूजी कीमतों में लगातार गिरावट आ रही है, लेकिन अभी तक नई फसल आने में लगभग 20 दिन का समय बाकी है। जैसे ही नई फसलें आएगी कीमतों में और कमी हो सकती है। हालाँकि थोक के मुकाबले खुदरा की कीमतों में गिरावट कम हुई है, ऐसा कहना है कुछ व्यापार महासंघों का। एक साल में सरसों के दाम 15 प्रतिशत तक कट घटे।
एक साल पहले सरसों के तेल एक सौ अस्सी और खुदरा में दो सौ रुपये प्रति किलो तक बिका था। सप्लाई बढ़ने से एक साल के दौरान सरसों के तेल में लगभग 40 प्रतिशत तक घट गया है और एक महीने में ही सरसों की कीमतों में कीमत तेल की कीमतों में 15 प्रतिशत की कमी आई है। इस साल देश में सरसों की बम्पर पैदावार होने का अनुमान है। दोस्तों, आपको याद होगा, हमने सबसे पहले आपको जब गेहूं की बुआई हो रही थी उस वक्त भी कहा था कि इस बार शानदार फसल गेहूं की आएगी और व्यापारियों को अपना माल समय पे बेच लेना चाहिए। और लगातार गिरावट गेहूं और सरसों में देखी जा रही है और साल दर साल की देखें तो सरसों के भावों में 40 प्रतिशत से अधिक गिरावट दर्ज हो चुकी है और एक महीने में ही 15 प्रतिशत से अधिक भाव सरसों के गिर चुके हैं। दोस्तों, सरसों, तिलहन, दलहन, मसाला, कपास, गवार सीड, सोना चांदी, कच्चा तेल और शेयर बाजार का अग्रिम अनुमान, विश्लेषण और रिसर्च रिपोर्ट के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। All the very best, good luck, happy trading.